आज हम बात करेंगे हमारे घर में प्रयोग होने वाली एक ऐसी औषधि जो विशेषकर दिखने में सामान्य तथा घर में प्रयोग सामान्य तौर पर होती है, परंतु इसके औषधीय गुण के कारण यह घातक से घातक रोगों में बहुत कारगर होती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं हरिद्रा के बारे में। हरिद्रा अर्थात कि हल्दी, जिसे Turmeric कहा जाता है। Turmeric यानी कि हल्दी के आयुर्वेद के हिसाब से क्या क्या गुणकर्म होते हैं, कौन कौन से रोगों में विशेषकर यह प्रभावी होती है, इसके बारे में आज हम जानेंगे इस वीडियो में। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सादर प्रणाम, मैं विशाल एक बार पुनः स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल SANATAN MARG पर। हमारे घर में एक जो सामान्य सी हल्दी होती है वह कितने बड़े बड़े कारनामे कर सकती है, इसके बारे में आयुर्वेद कुछ वर्णन करता है। आयुर्वेद के अंदर की जो प्रॉपर्टीज यानी कि इसके जो गुण कर्म बताए गए हैं उसके बारे में आयुर्वेद ऐसा कहता है कि यह तिक्त, कटु और रुक्ष लघु है। अर्थात स्वाद जो इसका है तिक्त और कटु। तिक्त का अर्थात होता है कड़वा, कटु अर्थात तीखा, और ये दो स्वाद हैं इसके। साथ ही साथ ये रुक्ष है, ड्राइनेस पैदा करने वाली है, ड्राई नेचर की है, लघु है, पचने में हल्की है और उष्ण वीर्य है, अर्थात गर्म पोटेंसी की है, शरीर में हीट पैदा करने वाली है। फिर इसका जो विपाक है यानी कि पच जाने के बाद, पहले तो इसका टेस्ट जो होता है तिक्त और कटु यानी कि तीखा और कड़वा होता है। फिर उसके बाद इसका जो विपाक यानी कि पच जाने के बाद इसका जो टेस्ट होता है कटु यानी कि तीखा हो जाता है। फिर इसके त्रिदोष पर प्रभावों की बात करें यानी कि कौन कौन से दोषों पर कार्य करने वाली है, तो उसके बारे में आयुर्वेद ऐसा कहता है कि यह उष्ण है, उष्ण होने से कफ और वात का नाश करने वाली है। साथ ही साथ यह लघु है, रुक्ष है, कटु है, तिक्त है। वह ये जो चारों चीजें होती हैं यानी चारों गुण होते हैं, ये कफ का नाश करने वाले होते हैं विशेषकर। और यह इसका जो तिक्त स्वभाव है, तिक्त अर्थात कि कड़वा, यह पित्त का नाश करने वाला है या कहें कि पित्त को शांत करने वाला है। तो इस हिसाब से यह हुई त्रिदोष नाशक, यानी कि हल्दी आयुर्वेद के नजरिए से त्रिदोष का नाश करने वाली है। अब बात करते हैं कि ये कौन कौन से रोगों में कारगर है। देखिए, यह उष्ण और लघु है। उष्ण और लघु होने से हमारे पाचन को अच्छा करने वाली है। लघु चीजें पचने में हल्की होती है, उष्ण चीजें हमारे पाचन या मेटाबॉलिज्म को इंक्रीज करती हैं। यदि आपका पाचन खराब है, मंद अग्नि है यानी कि भूख वगैरह नहीं लगती है खुल करके, इस प्रकार के रोगों के अंदर हल्दी बहुत ही कारगर होती है, जिसमें भोजन के अंदर हम प्रयोग करते हैं वह हमारे भूख को बढ़ाने वाली होती है, भोजन को अच्छे से पचाने वाली होती है। फिर जो अवरोध होते हैं यानी कि ब्लॉकेजेस वगैरह होते हैं उनको खोलने वाली और स्रोतों को साफ करने वाली होती है, चैनल्स को साफ करने वाली होती है। जैसे जो हमारी कोशिकाएं होती हैं उनके बीच में कोई अगर ब्लॉकेज आ जाए उसे हम खोल दें तो फिर कोशिकाओं तक रक्त या कहें कि पोषक तत्व तो बड़ी आसानी से पहुंच जाता है। साथ ही साथ जो विषाक्त तत्व है यानी कि टॉक्सिन्स है उन कोशिकाओं से बड़ी आसानी से फिर हमारे शरीर से बाहर हो जाता है। यानी कि जो चैनल्स खुल जाने के कारण से हल्दी जो चैनल खोलने का काम करती है उसके कारण हमारी कोशिकाएं अच्छी रहती हैं, स्रोत अवरुद्धता हट जाती है और स्रोत खुल जाते हैं, जिसके कारण टॉक्सिन्स भी हमारे शरीर से आसानी से निकल पाते हैं। फिर यह पांडुहर, पांडुहर अर्थात एनीमिया जैसी समस्या के अंदर जब खून की या रक्त की कमी खास करके महिलाओं के अंदर जो समस्या होती है उसके अंदर बहुत ही अच्छा काम करने वाली होती है। हल्दी रक्त की कमी को पूरा करने वाली है तथा रक्त का शोधन करने वाली है या कहें कि रक्त की सफाई करने वाली है।
फिर यह रक्त पित्त के अंदर भी बहुत अच्छा कार्य करती है, क्योंकि यह रक्त की सफाई करती है, तो रक्त में जब एक्सेस पित्त बढ़ जाता है तो उसे भी शरीर से बाहर करने वाली है। और जो ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स होते हैं रक्त पित्त के कारण, या कहें कि रक्त में पित्त बढ़ने के कारण, जैसे नाक इत्यादि से या गर्मी के कारण मल मार्ग से, बवासीर इत्यादि से, या जो माहवारी होती है इसके अंदर अधिक खून बहता है, तो उन सभी समस्याओं को यह शांत करने वाली है। फिर बात करें तो यह यकृत यानी कि हमारे लीवर पर बहुत अच्छा कार्य करने वाली है। लीवर के अंदर जो ब्लॉकेजेस होते हैं उनको खोल करके इसको पुनर्स्थापित करने वाली, इसके कार्यों को फिर से सुचारू रूप से चालू करने वाली है। और यकृत के जो प्रारंभिक रोग होते हैं, यानी कि प्रारंभिक अवस्था फर्स्ट स्टेज के जो रोग होते हैं, उन सभी के अंदर ये बहुत अच्छा कार्य करती है। जैसे पीलिया या कामला जिसको कहा जाता है आयुर्वेद के अंदर, जॉन्डिस, इसके अंदर हरिद्रा यानी कि हल्दी बहुत ही कारगर होती है और उपयोग भी की जाती है आयुर्वेद के नजरिए से। ऐसे तो पीली चीज़ें मना होती हैं, जैसे कि आपने सुना होगा कि पीलिया के अंदर पीली चीज़ें नहीं देनी चाहिए या हल्दी उष्ण होती है, परंतु फिर भी यकृत के रोगों के अंदर या पीलिया के अंदर ये बहुत ही अच्छा काम करने वाली होती है, जो प्रारंभिक अवस्था होती है उसके अंदर खास करके। तो ये पीलिया और यकृत लीवर के रोगों के अंदर बहुत अच्छा कार्य करती है। फिर अगला इसका बहुत ही अच्छा जो प्रभाव देखा जाता है वह देखा जाता है प्रमेह के ऊपर, या कहें कि मधुमेह के ऊपर, प्री डायबिटीज या डायबिटीज के ऊपर इसका बहुत ही अच्छा प्रभाव माना जाता है। डायबिटिक में जो आयुर्वेद के अंदर प्रयोग होने वाली औषधियां हैं उनके अंदर सबसे सर्वश्रेष्ठ अगर मानी जाए तो वह हरिद्रा यानी कि हल्दी है। साथ ही साथ यह मूत्र रोगों के अंदर, क्योंकि डायबिटीज होने के बाद मूत्र का वेग बहुत आता है, यानी कि यूरिन बहुत आता है, क्लेद शरीर में एक्स्ट्रा बहुत बढ़ जाता है या कफ दूषित हो जाता है जिसको कहते हैं आयुर्वेद के अंदर। साथ ही साथ यह यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन करने वाला भी होता है। तो यह डायबिटीज के अंदर भी तथा यूरिन के इन्फेक्शन के अंदर भी बहुत ही अच्छा काम करने वाली होती है। हमारे किडनी के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। यह विषहर है, यानी कि विष के प्रभाव को कम करने वाली है। जैसे हमारे शरीर में कोई विषाक्त तत्व तो अधिक हो जाए, या कहें कोई कीट पतंगा जो कि जहरीला इत्यादि हो, उसके काटने से यदि विष शरीर में आ जाए तो उसके प्रभाव को कम करने वाली है। आयुर्वेद इसके उपचार में इसका उपयोग करता है। साथ ही साथ यह कोलेस्ट्रॉल को भी दूर करने वाली है, क्योंकि यह भी हमारे शरीर के लिए एक प्रकार का विष ही है, यानी कि जो खराब कोलेस्ट्रॉल होता है हमारे शरीर के लिए विष का काम करता है, उसे भी यह शरीर से बाहर करने वाली है, क्योंकि उष्ण स्वभाव की है तो यह कफ का रोग माना जाता है, इसको भी यह कम करने वाली है। फिर कंडूहर अर्थात खाज खुजली, किसी प्रकार की एलर्जी इत्यादि से कोई खाज खुजली हो जाए या कहीं भी शरीर में खुजली उत्पन्न हो जाए तो उसको भी यह दूर करने वाली है, उसके प्रभाव को खत्म करने वाली है। कुष्ठहर, यह चर्म रोगों के अंदर बहुत ही अच्छा काम करती है। स्किन के किसी भी प्रकार के डिसऑर्डर हो, वातज हो, पित्तज हो, सन्निपातक हो, कफज हो, किसी भी प्रकार का स्किन का डिसऑर्डर है जहाँ जलन भी होती हो, पानी भी ज़्यादा हो, फंगल वगैरह यानी कि फंगल इन्फेक्शन जो हो जाते हैं उसके अंदर किसी कीड़े वगैरह के कारण चर्म रोग हो जाए, या कहें कि खुजली में और जलन दोनों होती हो, साथ ही साथ वहाँ ऊपर से पपड़ियाँ उतरती हों, इस प्रकार के रोग हों, तो किसी भी प्रकार का जो चर्म रोग, सोराइसिस, एक्जिमा जिसको कहा जाता है, सभी के अंदर हरिद्रा का प्रयोग किया जाता है। यह हमारे वर्ण को अच्छा करने वाली यानी हमारे त्वचा को, स्किन को अच्छा करने वाली होती है। यदि किसी प्रकार का रोग ना हो, चर्म रोग, फिर भी यदि आप अपनी त्वचा को अच्छा करना चाहते हैं, त्वचा का शोधन करना चाहते हैं ताकि वह निखर के आए, उसके अंदर हरिद्रा का प्रयोग किया जाता है। आपने देखा होगा बहुत से ब्यूटी प्रोडक्ट्स के अंदर भी हल्दी का उपयोग होता है, या घरेलू लेप जो तैयार किए जाते हैं फेस इत्यादि पर लगाने के लिए, उसके अंदर भी हल्दी का उपयोग किया जाता है। या आयुर्वेद भी जो उपटन इत्यादि का वर्णन करता है उसमें भी हरिद्रा का प्रयोग होता है। तो यह हमारे वर्ण को अच्छा करने वाली होती है, कलर को निखारने वाली होती है, या चमड़ी का शोधन करने वाली होती है, सफाई करने वाली होती है। फिर यह व्रणहर है। व्रण यानी घाव इत्यादि को जल्द से जल्द भरने वाली, किसी भी प्रकार का घाव हो, चोट का हो, फोड़े हो, फुंसी हो, वह जल्दी भर ना रहा हो, सूख ना रहा हो, तो उसको तुरंत सुखाने वाली और उसे अच्छे से ठीक करने वाली होती है। यह एंटी फंगल या एंटी बैक्टीरियल गुण रखती है। यह विशेषकर कृमिहर है। हमारे इंटेस्टाइन वगैरह में जो वॉर्म्स या कीड़े हो जाते हैं, खास करके छोटे बच्चों को, उनको यह दूर करने वाली है। साथ ही साथ किसी प्रकार का fungal infection, bacterial infection, viral infection, सभी के अंदर हरिद्रा का प्रयोग किया जाता है और अच्छा रिजल्ट देती है, अच्छा परिणाम देने वाली होती है। यह बैक्टीरिया फंगस को समाप्त करने वाली होती है। फिर उसके बाद बात करें तो यह पेट के अंदर जो घाव, बेसिकली अल्सर वगैरह जो होते हैं, अंदर से जो घाव हो जाते हैं, जिसे पेप्टिक अल्सर या गैस्ट्रिक अल्सर कहा जाता है, उसको भी यह दूर करने वाली होती है। यह एंटीऑक्सीडेंट है। एंटीऑक्सीडेंट यानी कि हमारे जो बढ़ती उम्र है उसको धीमा करने वाली है, यानी कि उसे धीरे, उसकी प्रोसेस को धीरे करने वाली है, या कहें कि हमारे जो बुढ़ापे के लक्षण है उसे देरी से लाने वाली है। तो एंटीऑक्सीडेंट चीज़ें जो होती हैं खास करके कैंसर के अंदर भी बहुत अच्छा काम करने वाली होती हैं, या कहें कि हमें कैंसर के रिस्क से बचाने वाली होती हैं। इसके अंदर जो curcumin पाया जाता है वो हमें कैंसर के रिस्क से बचाता है, इसीलिए हल्दी का या हरिद्रा का रोजाना प्रयोग करना उचित माना जाता है। फिर उसके बाद रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स या कहें कि श्वास खांस के जो रोग होते हैं, विशेषकर वात और कफ के द्वारा माने जाते हैं, तो ये उसके अंदर बहुत अच्छा काम करने वाली है। फेफड़ों से जुड़े जो भी संक्रमण होते हैं, लंग्स का कोई भी इन्फेक्शन हो गया, ट्यूबरक्लोसिस टीबी हो गया, ब्रोंकाइटिस हो गया, अस्थमा हो गया, या कहें कि न्यूमोनिया हो गया, या कोविड लाइक सिम्टम्स जो आजकल चलते हैं, चेस्ट में इन्फेक्शन या म्यूकस भर जाता है, उन सभी के अंदर ये बहुत अच्छा काम करने वाली होती है। और कहें कि यह जो साइनस या जुकाम होता है जिसके अंदर नाक वाक से पतला पानी बराबर गिरता रहता है, साइनस या पीनस रोग कहा जाता है जिसको आयुर्वेद में, तो उसके अंदर भी बहुत अच्छा काम करती है। फिर यह शूल और शोथहर है। शूल अर्थात कि दर्द के अंदर बहुत अच्छी काम करने वाली है, या इसे कहें कि नेचुरल पेन किलर है। किसी भी प्रकार का दर्द हो, कहीं चोट लग गई हो या कहीं किसी संक्रमण इत्यादि, जैसे ट्यूबरक्लोसिस के अंदर बहुत चेस्ट के अंदर पेन होता है जब वह क्रिटिकल स्टेज में हो जाता है, तो उन सभी के अंदर बहुत अच्छा काम करने वाली है। पेट वेट दर्द के अंदर भी, कई बार पेट वेट में भी दर्द होता है, उसके अंदर भी हरिद्रा बहुत अच्छा काम करती है। शोथ यानी कि सूजन के अंदर भी इसका बहुत अच्छा प्रयोग है। चोट के कारण सूजन हो या कहीं कि शरीर किसी बीमारी के कारण फूल गया हो, संक्रमण के कारण फूल गया हो, उन सभी के अंदर इसका बहुत अच्छा प्रयोग माना जाता है। फिर यह विबंध के अंदर बहुत अच्छा कार्य करने वाली, विबंध अर्थात कब्ज यानी कि कॉन्स्टिपेशन, कॉन्स्टिपेशन के अंदर हल्दी का प्रयोग करना या कहें कि सुबह सुबह इसको गुनगुने जल इत्यादि के साथ लेना बहुत ही लाभकर होता है। फिर हाइपरटेंशन के अंदर भी इसका बहुत अच्छा प्रयोग है, यानी कि उच्च रक्तचाप, उच्च रक्तचाप के अंदर भी, हृदय के रोगों के अंदर भी हल्दी का उचित तौर पर प्रयोग किया जाता है और बहुत ही कारगर मानी जाती है। तो यह सभी थे हरिद्रा या कहें कि हल्दी के फायदे। ऐसे तो इसके बहुत से फायदे हैं, परंतु जो अलग-अलग रोगों की अवस्था आएगी उसके अंदर फिर हम इसके प्रयोगों को जानेंगे। अगली वीडियो में हम बात करेंगे इसका किस प्रकार से हम घरेलू स्तर पर प्रयोग कर सकते हैं, कौन-कौन सी बीमारियों में इसका उचित प्रयोग घर पर किया जा सकता है।
अगली वीडियो आपको तुरंत मिल जाएगी। इसी प्रकार की ज्ञानवर्धक और स्वास्थ्यवर्धक जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच जाए। आज के लिए विदा लेते हैं, सादर प्रणाम।